आज हम आप मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने सॉफ्टर में बैकप कैसे ले सकते हैं अपनी डेटा का किसी भी सॉफ्टर में डेटाबेस का बैकप लेना बहुत ही इंपोर्टेंट होता है और सॉफ्टर टेक्नों यह रिकमांड करता है कि आप डेली या वीकली अपने सॉफ्टर का बैकप लेके अपने किसी USB में या Google Drive में सेफ करने क्योंकि सॉफ्टर टेक्नों आपकी डेटा का रिस्पॉंसिबल नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से आपने डेटा का बैकप ले सकते हैं सबसे पहले मैं आजाता हूँ एड्मिरिस्ट्रेशन में यहां पर आप देख सकते हैं सेकंड लास्ट ऑप्षिन बैक अप यूटिलिटी इसको मैंने क्लिक क्या तो मेरे पास बैकप यूटिलिटी की विंडो ओपन हो गई अब इसमें मेरे पास तीन ऑप्षिन आ रहे हैं सबसे पहले मैं आ जाता हूँ बैकप बेटा में अनल चुकर तांगर अब सॉस्टर आपसे पूछ रहा है कि आपको अपना डेटा का बैकप कहां पे सेफ करना है अगर आपके पास Google Drive है, One Drive है या इसके इलावा आपके पास को USB लगी हुए है तो उस Drive पे आप सेफ कर सकते हैं अब मैं आ जाता हूँ, for example, अपने desktop पे मैं इसको save कर लेता हूँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे date और time के साफ एक file save हो गई है तो software आपको यह भी बताएगा कि आपका last backup कौन सी date और कौन सी time का था इसको मैंने save कर दिया, तो आपके पास यह message आ गया, Your backup has been saved at selected location अब मैं इस location पे आ जाता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, lastly मेरे पास एक file को गई जगे जिसमें date or time show हो रहा है तो यह मेरे complete backup की file है, जो कि starting से लेके end तक का backup है मेरा इसके साथ-साथ मुझे यह देखना है कि अब मैं अपने backup को restore कैसे कर सकता हूँ, for example, आपका database इसके साथ-साथ मुझे यह देखना है कि मैं अपने backup को restore कैसे कर सकता हूँ, for example, आपका software और जाता है या Windows crash हो जाती है तो आपको अपना backup restore कैसे कर सकते हैं तो हमारे पास second option आ रहे है restore backup data इसको मैंने yes किया तो यह आप से पूझे का आप से को कहा से restore करना है आपकी software की backup की file हो सकता है आपकी USB में हो या आपके OneDrive में हो आपने simple for example यह मेरी file है इसको मैंने double click किया तो यह मेरे पास message box आगया your selected backup has been restored